हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, सऊदी अरब की तरफ से कुछ अपडेट है, इकामा रिन्यूअल को लेकर बहुत ही ज़रूरी अपडेट है। इसके अलावा दोस्तों Institutinal Quarantine को लेकर अपडेट है। तो पहली जो अपडेट है वो इकामा को लेकर है, उसके बारे में बात करते हैं। तो सऊदी गवर्नमेंट ने जनवरी में ही इसका अनाउंसमेंट किया था कि सऊदी में अब इकामा मिनिमम यानी कम से कम तीन महीने के लिए भी रिन्यूअल कराया जा सकता है, आगे बढ़ाया जा सकता है। छः महीने के लिए भी बढ़ा सकते हैं, नौ महीने के लिए भी बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा एक साल के लिए भी आप रिन्यूअल करा सकते हैं। तो उसके बारे में अपडेट अब ये आई है कि जो सऊदी के बैंक है उन्होंने पेमेंट सिस्टम को अपडेट करना शुरू कर दिया है मिनिमम तीन महीने के इकामा रिन्यूअल के लिए। और जो इकामा रिन्यूअल का सिस्टम बनाया गया उसमें बताया गया है कि जो छोटे उद्योग हैं यानी जो छोटी कंपनियां हैं जहां पर नौ लोग काम करते हैं या उससे कम लोग काम करते हैं, वहां पर कम से कम दो लोगों का जो पेमेंट है वो नहीं लिया जाएगा, यानी उनको इकामा रिन्यूअल के लिए कोई भुगतान नहीं करना होगा। इसके अलावा अगर उन नौ लोगों में एक कोई सऊदी का नागरिक भी काम करता है वहां पर, तो चार लोगों से कोई पेमेंट नहीं लिया जाएगा, कोई भुगतान नहीं लिया जाएगा इकामा रिन्यूअल का। जो इकामा रिन्यूअल की फीस रखी गई है वो एक महीने के लिए 800 सऊदी रियाल यानी तीन महीने के लिए आपको 2400 सऊदी रियाल पे करने होंगे। अगर कम से कम आप तीन महीने के लिए अपने इकामा को रिन्यूअल कराते हैं तो 2400 सऊदी रियाल आपको पे करने होंगे। इसके लिए सऊदी के बैंकों ने अपने पेमेंट सिस्टम को भी अपडेट करना शुरू कर दिया है। इकामा रिन्यूअल के लिए अफसर बिजनेस, इसके अलावा मुकीम या फिर क्यूआ प्लेटफॉर्म के जरिए इकामा रिन्यूअल होगा। तो सऊदी की तरफ से दोस्तों ये इकामा को लेकर अपडेट है कि अगर आप मिनिमम यानी कम से कम तीन महीने के लिए अपने इकामा को रिन्यूअल कराना चाहते हैं तो इकामा रिन्यूअल होगा। इसके लिए सऊदी के बैंकों ने अपने पेमेंट सिस्टम को अपडेट करना शुरू कर दिया है। अब दोस्तों बात करते हैं Saudi Quarantine को लेकर। तो संडे से ही यानी इतवार से ही सऊदी ने Institutinal Quarantine के लिए बड़ी संख्या में सेंटर को लाइसेंस देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। पाँच दिन का जो Institutinal Quarantine होना है सऊदी अरब में, जिन देशों पर पाबंदी नहीं लगी हुई है वहां के नागरिक अगर वैक्सीन नहीं लगवाए हुए हैं, बिना वैक्सीन के सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करते हैं तो पाँच दिन का उनको Institutinal Quarantine रहना होगा। हालांकि Institutinal Quarantine सेंटर इससे पहले भी बने हुए थे, लेकिन अब उनकी संख्या बढ़ाई जा रही है और ज़्यादा संख्या में लाइसेंस दिए जा रहे हैं Institutinal Quarantine के लिए। जो देश हैं जहां पर ट्रेवल बैन नहीं लगा हुआ है उनके लिए बहरहाल अभी इंडिया और पाकिस्तान, इसके अलावा दस और देश हैं जहां पर ट्रेवल बैन लगा हुआ है, यहां के नागरिक अभी सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट ट्रेवल नहीं कर पा रहे हैं। तो सऊदी ने अभी जो कुछ नियम बनाया हुआ है उसमें नियम यही है कि जिन देशों पर पाबंदी नहीं लगी हुई है वहाँ के लोग बिना वैक्सीन के भी सऊदी अरब जा सकते हैं। अगर आप भारत पाकिस्तान के नागरिक हैं, आपने वैक्सीन लगवा ली है, तब भी आप सऊदी अरब डायरेक्ट नहीं जा सकते। इसको आप क्या कहेंगे? यानी कुछ ऐसे देश जहां अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवाई है तब भी आप सऊदी अरब जा सकते हो।
वाह क्या सीन है। वाह क्या सीन है।
दुर्भाग्यवश अगर आप भारत पाकिस्तान के नागरिक हो तो आप सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट नहीं जा सकते हो, भले ही आपने वैक्सीन की दोनों डोज लगवा ली है। तो दोस्तों आप खुद बताइए कि ये किस तरीके का नियम है, किस तरीके का कानून है। एक भारतीय नागरिक जिसने वैक्सीन की दोनों डोज लगवा ली है वो सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट ट्रेवल नहीं कर सकता। इसके अलावा बहुत सारे देश ऐसे हैं, चाहे ओमान हो, कतर हो या इसके अलावा बहरीन हो, और भी बहुत सारे देश हैं, वहाँ का अगर कोई नागरिक है, अगर उसने वैक्सीन की दोनों डोज नहीं लगवाई है तो भी वो सऊदी अरब डायरेक्ट जा सकता है, बशर्ते उसे पाँच दिन Institutinal Quarantine रहना होगा। तो ये कुछ नियम हैं जो दोस्तों किसी के भी पल्ले नहीं पड़ते हैं, किसी को भी समझ में नहीं आते। आप दोस्तों खुद कमेंट करके बताइए कि ये किस तरह का नियम है और आपको क्या लगता है कि फ़्लाइट खुलने की कितनी संभावना है इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान। तो बहरहाल दोस्तों हम सब इंतज़ार करते हैं कि जब इतने बड़े पैमाने पर Quarantine सेंटर के लिए लाइसेंस दिए जा रहे हैं सऊदी हुकूमत की तरफ से, तो जल्दी कोई अपडेट उनके बारे में भी आ जाए जो लोग ट्रैवल बैन का सामना कर रहे हैं, यानी जिन देशों पर अभी पाबंदी लगी हुई है उनके लिए भी सऊदी हुकूमत की तरफ से कोई अपडेट आ जाए। तो बहरहाल दोस्तों हम सब वेट करते हैं, इंतज़ार करते हैं, आगे कोई अपडेट होगी इस पर तो वो आप तक पहुँचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।